हे भीष्म पितामह कुछ बोलो, हे भीष्म पितामह कुछ बोलो, कुलवधू है तुम्हें पुकार रही। दुर्योधन जो व्यवहार किया ये तुम सबको क्या लगा सही? मेरा केश पकड़ कर लाया है करता दुशासन दुर्व्यवहार, आर्यों की सब माताओं ने क्या नहीं दिया कोई संस्कार? मैंने तो दांव नहीं खेला चौसर की शाही क्रीड़ा में, है दोष नहीं जब कहीं मेरा तो क्यों मैं ऐसी पीड़ा में? संपत्ति न मैं किसी राजा की जो हारे मुझको खेल जुआ, दादा तुम तो नीति प्रिय हो तब तू क्यों यूं लाचार हुआ? जब गंगा सुत कुछ कह न सका, कृष्ण ने राजा से पूछा, दुर्योधन इतना धृष्ट है तो सम्राट दंड है क्यों छूछा? Draupadi ने बारी बारी से प्रश्नों का ढेर लगा डाला, धृतराष्ट्र विदुर और द्रोणा के मानो मुंह ऊपर हो ताला। आखिर में बरसी पांडव पर, आखिर में बरसी पांडव पर, किस बूते पर हो मेरे पिया? कुछ कहो भतारों क्या सूझा, मुझको बाजी में लगा दिया। मछली की आंख वेदना था वो करके ब्याह के लाए हो, अर्जुन गांडीव कहाँ गुम है क्यों ऐसे शीश झुकाए हो? जब मीन चक्षु संधान किया तब हृदय मेरा हर्षाया था, मन ही मन मैं आह्लादित थी, मन चाहा वर जो पाया था। माँ कुंती ने मुझे बांट दिया, बन गए पति पांचों भाई, दुर्दशा देखे ऐसी मेरी तुम सबको लाज नहीं आई। मैं समझी थी बड़भागन हूँ, मैं समझी थी बड़भागन हूँ, रणवीरों की मैं सबला हूँ, पर अब ऐसा लगता मुझको डरपोकों की मैं अबला हूँ। है गदा कहाँ गांडीव कहाँ, है गदा कहाँ गांडीव कहाँ, क्या जंग लगी तलवारों को, सौ सौ धिक्कार तुम्हें मेरा, धिक्कार तेरे हथियारों को। घुंघरू बांधो चूड़ी पहनो, गलियों में नाचो छम छम छम, नहीं बेचारी मुझको समझो, नैहर से भाई बुलाएं हम। हुआ पांचों का बल क्षीण तो क्या, हुआ पांचों का बल क्षीण तो क्या, मेरे कृष्ण अकेले काफी हैं, वो दंड नीचे आताताई को कभी ना देते माफी हैं। जो पता लगा मेरे वीरन को, जो पता लगा मेरे वीरन को, क्षण भर ना देर लगाएंगे, नंगे पैरों हिरणागति से मेरे वीर कन्हैया आएंगे। नहीं भगिनी मैं लाचारों की, मधुसूदन मेरा भाई है, लगता दुशासन दुर्योधन तेरी मौत शीश पर आई है। होती है भ्रुकुटी वक्र जहां, कोहराम वही मच जाता है, केशव हथियार उठा लें तो फिर काल भी ना बच पाता है। जो आए भैया सभा मध्य, जो आए भैया सभा मध्य तो कोई नहीं बच पाएगा, जब चक्र सुदर्शन घूमेगा सब मूली सा कट जाएगा।
ना बने निपूती माँ तेरी, ना बने निपूती माँ तेरी, कौरव सुतगण कुछ गौर करो, अतिशय अक्षम्य अपराध किया, ना सर मृत्यु का मोर धरो। इतना सुन गरजा दुर्योधन, इतना सुन गरजा दुर्योधन, दुशासन देर लगाओ ना, निर्वस्त्र करो पांचाली को, जंघा पर मेरी बिठाओ ना। अग्रज की आज्ञा पा करके दुशासन पट को रहा खींच, Draupadi अधीर हुई मन में साड़ी हाथों से रही भींच। कुछ ना सूझा तब टेर भरी, कुछ ना सूझा तब टेर भरी, बोली सुनिए मेरे गिरधारी, अब कोई नहीं अतिरिक्त तेरे, प्रभु लाज रखो है लाचारी। कान्हा की शान निराली है, कान्हा की शान निराली है, वो दौड़े दौड़े आते हैं, जब कोई आर्त पुकार करे निर्बल का बल बन जाते हैं। था चक्र सुदर्शन चला दिया जब गज ने टेर लगाई थी, एक सेन नाई की खातिर बस अपनी ठकुरी बिसराई थी। मुट्ठी भर तंदुल के बदले दो लोक सुदामा पाया था, एक बार पुरंदर के कारण उंगली पर अचल उठाया था। अब की Draupadi की बारी थी, अब की Draupadi की बारी थी, रो रो कर कृष्ण पुकारी थी। हो गए रास्ते बंद सभी, अब अंतिम राह मुरारी थी। हुए कृष्ण कृपालु कृष्णा पर, हुए कृष्ण कृपालु कृष्णा पर, माधव जो करुण पुकार सुनी, जहाँ देखो साड़ी ही साड़ी, धरती अंबर तक चीर बुनी। अनवरत खींचता रहा चीर पर छोर दूसरा पा न सका, हो गया चूर थक कर लेकिन साड़ी की थाह न लगा सका। था बहुत अचंभित दुशासन, था बहुत अचंभित दुशासन, ये नारी है या साड़ी है? Draupadi में हाड़ मांस भी है कि सारी नारी साड़ी है? मूर्छित होकर गिरा दुशासन, मूर्छित होकर गिरा दुशासन, निर्वस्त्र Draupadi कर न सका। दस सहस्त्र हस्ति का बलशाली शर्मिंदा था बस मर न सका। कभी yajnaseni ने नटवर को साड़ी का टुकड़ा बांधा था, बदले में आज मुरारी ने साड़ी में साड़ी नांदा था। श्री कृष्ण भाव के भूखे हैं, श्री कृष्ण भाव के भूखे हैं, भक्तों की श्रद्धा प्यारी है, ऋण चुकता करते ब्याज सहित माधव की लीला न्यारी है।